पब्लिक टीवी आपकी आवाग मिशन शक्ती 17-25 अक्टूबर तक चलेगा और इसका उद्देश यह महिलाओं की शूरियों और बच्चों के उपर होने वाले अपराद को रोकने और उनके अधिकारों से जागरू करना है सरकिट हाउस में आविजे समिक्षा में डॉक्टर विशेश गुपता ने कहा कि गाउं गाउं तक मिशन शक्ती अभ्यान की जानकारी पहुचाने में विभागों के बीच समन्वेश जरूरी है पॉक्सो एक्ट में पंजिक्रत मामलों की समिक्षा करते हुए पुलिस विभाग को चाइड लाइन के साथ समन्वेश बनाकर कारे करने और पिलिक परिवारों से समवाद कायम रखने के निर्देश दिये पुलिस उपादिक शक्त ने कहा कि हर थाने में महिला हैल्प टेस्ट बनाए गई है 1090 और 112 पर नयाए पाने के लिए कैसे प्रियोग करें इसकी भी जानकरी दी जाएगी प्राथ में एक शक्षा बिभाग है जे जे बोर्ड है तो इन सभी भी भागों की समिक्षा के अंतरकत ये जना जाए कि 17 से 25 तक क्या इस्थिती है किस परकार से इन सभी भी भागों ने स्थिती की है तो मुझे जो समिक्षा की है उससे लगा कि मिशन शक्ति चलाने के लिए या नाबालिक बच्चे बच्चियों के परती जो अपराद होने वाले है पुलिस ने आज ये परती बद्धता दोराई है कि तुरंत ऐसे बच्चों का संग्यान लिया जायागा तमाम ऐसे बच्चों के जो भी उसमें अपरादी है उसकी तुरंत गरफतारी होगी भी अपचारी ऐसा नहीं है जिसको गरफतार ना किया गया हो जिसको जेल के पीछे ना बेजा गया हो तो हमें उन तमाम कारणों की भी आज मैंने समिक्षा की है कि आखिरकार छोटे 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 बच्चो पर जो छोटे छोटे बच्चे नाबाली पाकसों में जा रहे हैं जो हमारे करीब साथ केसे जैसे हैं जो हमारे छोटे छोटे अपराद के कारण से बड़े अपरादों में बंद हैं उनकी समिक्षा भी की गई है तो अब आप जानते हैं कि सरकार की और जो हमारे योगी जी की सरकार है उसमें कितने सक्त निर्देश हैं जो मिशन शक्ती अभियान है उसमें इस पस्त निर्देश है आपने देखा होगा तमाम केसेज में अभी तो जो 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 कमिया है वो कमिया हमने इस विकार की है कि तमाम परकार के पॉक्सों का जो अभियान है पॉक्सों का जो कानून है उसमें तमाम परकार के प्रोविजन्स है तो कई बार अभी ये वारता हुई है कि जैसा वादी अ लोकल सिबिल लाइंस का मामला हो मरद बाद में या चाहे मजोला का हो उसमें काफी सक्त कारवाई हुई है और आज जो समिक्षा हुई है जो कमिया है उसको बहुँ जल्दी हम एकाज सब्ता में उसको दूर कर देंगे